अध्याई 15. हाइड्रो कार्बन अध्याई रासाइनिक आबंधन में हमने हाइड्रोजन और अन्य तत्मों जैसे नाइट्रोजन, ऑक्सिजन और कार्बन के सहसंयोजी योगिकों के बारे में पढ़ा है। अमोनिया हाइड्रोजन और नाइट्रोजन से बना तथा पानी हाइड्रोजन और ऑक्सिजन से बना सहसंयोजी योगिक है क्या आप बता सकते हैं कि कार्बन और हाइड्रोजन से बने सहसंयोजी योगिक कौन-कौन से हैं और ये क्या कहलाते हैं इन में से कुछ मेथेन, एथेन, एथीन, एथाइन आदी हैं। कार्बन और हाइड्रोजन के योगिकों को हाइड्रोकार्बन कहते हैं। कार्बन हाइड्रोजन के साथ सबसे अधिक योगिक बनाता है। जबकि nitrogen, oxygen, इत्यादी hydrogen के साथ एक या दो योगिक ही बनाते हैं। आईए हम जानने का प्रयास करें कि आखिर कार्बन इतने अधिक योगिक क्यों बनाता है। 15.1 श्रिंखलन, catenation मैथेन कार्बन का सरलतम योगिक है। इसका अनुसुत्र CH4 है, तथा सरचना सुत्र इस प्रकार है। मैथेन की सरचना C, single bond H, single bond H, single bond H, single bond H. यहां कार्बन के एक पर्मानु ने हाइड्रोजन के चार पर्मानु से आभंध बनाया है। यदि हम मैथेन से हाइड्रोजन का एक पर्मानु हटा दें, तो हमें CH3 प्राप्त होगा। CH3 को मैथिल सम्मू कहा जाता है। मैथेन के एक हाइड्रोजन को मैथिल CH3 सम्मू से प्रतिस्थापित करने पर क्या होगा। हमें चित्र में दर्शाया अनु प्राप्त होगा। एथेन की सरचना C, single bond H, single bond H, single bond H, single bond H. एक हाइड्रोजन परमानू का मैथिल सम्मू से प्रतिस्थापन। C, single bond H, single bond H, single bond H, single bond C, single bond H, single bond H. यह एथेन है जिसका अनुशुत्र C2S6 है एथेन से भी हम एक हाइडोजन को मेथिल सम्मू द्वारा प्रतिस्था पेट कर सकते हैं ऐसा करने पर हमें जो अनुश मिलता है उसमें तीन कार्बन परमानों की श्रिंखला है तीन कार्बन परमानों वाली श्रिंखला इस प्रकार हम श्रिंखला में कार्बन परमानों की संख्या बढ़ा कर उसे और लंबा कर सकते हैं तत्वों का यह गुर्ण जिसके द्वारा उसके परमानों आपस में आबंद बनाकर लंबी श्रिंखला बनाते हैं श्रिंखलन कहलाता है कुछ सीमा तक सलफर तथा सिलिकन भी श्रिंखलन दर्शाते हैं किन्तु इनकी श्रिंखला छोटी होती है केवल कार्बन ही लंबी श्रिंखला बनाने में सक्षम है कार्बन में श्रिंखलन का एक कारण या है कि वह अन्य तत्वों के परमानों के साथ ही नहीं बलकि अन्य कार्बन परमानों के साथ भी प्रबल आबंद बनाता है शिंकलन के इस गुण के कारण कार्बन के योगिकों की संख्या बहुत अधिक होती है